नमस्कार, Total Health में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं किरण भारद्वाज। कहा जाता है कि जीवन में ये महत्वपूर्ण नहीं है कि हम क्या देखते हैं, बट मायने ये रखता है कि हमें क्या नज़र आता है। हमारी नज़र और हमारी आंखें बेहद महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि यही वो अद्भुत नेमत है जिनसे हम दुनिया को देख पाते हैं। लेकिन अगर कोई आंखों की समस्या हो जाए तो बहुत जटिलताएं उत्पन्न हो सकती हैं। आंखें वो धरोहर हैं जिन्हें बचाकर रखना ज़रूरी है और इसके लिए आवश्यक है कि सही से इनकी देखभाल की जाए। सर्दी, गर्मी, बरसात या प्रदूषण, इन सभी कारकों का प्रभाव पड़ता है हमारी आंखों पर और समस्या का कारण बन सकता है। इसके अलावा हमारी जीवन शैली में बहुत से बदलाव आए हैं। स्क्रीन टाइम बढ़ गया है, बच्चे टीवी के सामने बैठे रहते हैं, मोबाइल फ़ोन, कंप्यूटर्स और न जाने क्या क्या। इसका प्रभाव हमारी आंखों पर पड़ रहा है और प्रभावित हो रही है हमारी दृष्टि। किस तरह से दृष्टि दोष का इलाज किया जाए और क्यों आवश्यक है अपनी आंखों की सही देखभाल करना, ये जानेंगे विशेषज्ञों से। उससे पहले एक रिपोर्ट देख लेते हैं और समझते हैं कि दरअसल वो कौन से कारक हैं जो हमारी आंखों पर प्रभाव डालते हैं। आंखों की समस्याएं बेहद आम हैं और हर आयु के लोगों में देखी जाती हैं। बच्चों, युवाओं और बढ़ती उम्र के लोगों में आंखों की समस्याएं अलग होती हैं, लेकिन आंखों की कुछ बीमारियां ऐसी हैं जो किसी को भी हो सकती हैं। आंखों की समस्याएं कई तरह की होती हैं और कई कारण हैं जो इनके लिए जिम्मेदार होते हैं। अधिक वायु प्रदूषण आंखों को प्रभावित करता है। लगातार कई घंटों तक कंप्यूटर पर कार्य करना, टेलीविजन और मोबाइल अधिक समय तक देखना, बढ़ती उम्र में नज़र कमज़ोर होना, बढ़ती उम्र में मोतियाबिंद और काला मोतिया जैसे रोग हो सकते हैं। ऐसे लोग जो मधुमेह या उच्च रक्तचाप जैसी बीमारियों से ग्रस्त हैं, उनमें रोग के प्रभाव से आंखों की समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। इनके अलावा आंखों का सूखापन, आंखों में संक्रमण, धूल से एलर्जी की समस्या भी काफ़ी देखी जाती है। आंखों की कोई भी समस्या होने पर आवश्यक है कि लक्षणों को जल्द पहचान कर सही समय पर इलाज करवाया जाए। अपनी आंखों की जांच नियमित रूप से करवाएं। यदि आप मधुमेह या उच्च रक्तचाप से ग्रस्त हैं तो समय-समय पर आंखों की देखभाल और जांच करवाना आवश्यक है। साथ ही आंखों के संक्रमण और एलर्जी से बचाव के लिए आवश्यक है कि सावधानी रखी जाए और ये जाने कि आंखों की देखभाल का सही तरीका क्या है। Kiran Bhardwaj, DD News.
जो लफ्ज़ निगाहों से बयां होते हैं वो अक्सर किताबों में नहीं मिलते। तो आंखें क्या कह रही हैं? अगर आंखों में कोई समस्या का लक्षण है तो आवश्यक है कि विशेषज्ञ को दिखाया जाए। आज विशेषज्ञ हमारे साथ हैं जो आपको बताएंगे कि कौन से वो लक्षण हैं जो चिंता का संकेत हो सकते हैं और किस तरह से आंखों की देखभाल की जाए, कैसे बचाव किया जा सकता है नेत्र संबंधित समस्याओं से जो लगभग हर आयु वर्ग के में देखी जाती हैं। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ उपस्थित है विशेषज्ञों का खास पैनल, तो उनसे आपका परिचय करा दें। हमारे साथ स्टूडियो में उपस्थित हैं doctor Jeevan Singh Titiyal, he is chief and professor ophthalmology, RP centre, All India Institute of Medical Sciences, New Delhi. आज के डिस्कशन में शामिल रहेंगी doctor Kirti Singh, director professor ophthalmology from Guru Nanak eye centre, Maulana Azad medical college. दोनों ही विशेषज्ञों का स्वागत करते हैं। आज का जो विषय है इस मौसम में होने वाली नेत्र संबंधित समस्याएं और ख़ास तौर पर वो समस्याएं जो किसी को भी परेशान कर सकती हैं। इससे संबंधित अगर आप भी कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं तो हमारे टोल फ्री नंबर पर कॉल कीजिए। नंबर है one eight zero zero one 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 two three four. आप अपने प्रश्न ईमेल के माध्यम से भी हम तक पहुंचा सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है D D news total health at Gmail dot com. तो आइए समझते हैं कि वो कौन से कारक हैं जो खतरा साबित हो सकते हैं आंखों के लिए और ऐसे में हमें करना क्या है। सबसे पहले डॉक्टर तितियाल आपसे समझना चाहेंगे कि आंखों का जो एक्सपोजर है वो किसी भी तरह का मौसम हो, कोई भी एलर्जेंस हो या ऐसे तत्व जो आंखों को हानि पहुंचा सकते हैं उनके लिए होता है। कितना चिंताजनक होता है क्योंकि हर दूसरे व्यक्ति को किसी न किसी तरह की आंखों की समस्या परेशान करती ही है।
किरण जी, जैसे आप कह रहे हैं कि ये ऐसा मौसम है जाड़ों का जिसमें बड़ी सारी समस्याएं हमारे शरीर में हो जाती है, उसके कारण आंखों में भी समस्या हो सकती है। जैसे हम जानते हैं कि आजकल प्रदूषण फैल रहा है पूरे उत्तर भारत में, इसके कारण से आंखों में एलर्जी होना, आंखों में ड्राइनेस होना, एक तरह से हम कहते हैं कि आँख में एक ऐसे सिम्टम्स हो जाते हैं, दर्द होना, खुजली होना, इम्पॉर्टेंटली कभी-कभी जो है आपकी आंखों में बर्निंग सेंसेशन हो रही है, जैसे लग रहा है कि आंखों में जलन हो रही हो और आंसू आना, ये बहुत ही कॉमन हो गया आजकल।
जी।
स्पेशली सुबह सुबह आप बाहर निकलते हैं, काम में जाते हैं तो समस्या बढ़ जाती है। साथ साथ में बच्चों को आंखों में एलर्जी इस, इस सीज़न में ज़्यादा बढ़ जाती है और जिन लोगों को पहले से ही बीमारी है, जैसे कि त्वचा में बीमारी हो, उसमें आपको खु-, खुश्की हो सकती है, दाने हो सकते हैं, या फिर आपको कोई और बीमारी हो वो बढ़ जाती है जाड़ों के स-, मौसम में। तो ऐसे में हम देखते हैं कि बड़े सारे लोग आते हैं जिनके दृष्टि दोष हो जाती है, देखने में धुंधलापन दिख रहा होता है, उनको दूर की चीज़ें साफ नहीं दिखाई दे रही होती है। और जो लोग डायबिटीज़ से पीड़ित हैं या फिर जो काला मोतिया की बीमारी है वो उसकी समस्या बढ़ सकती है ऐसे सीज़न में।
हम्म
और जो पीछे के जो पर्दे की बीमारी है उसकी भी जो है बढ़ोतरी हो जाती है, जिससे कि आपको समस्या आ सकती है। कैटरेक्ट ऐसी समस्या है, ऐसे सीज़न में लोग ऑपरेशन कराते हैं जाड़ों के मौसम में, क्योंकि बरसात में हम जानते हैं बहुत से लोग कराना नहीं चाहते हैं, तो ये समस्या साथ में बढ़ जाती है।
हम्म
जिनका ऑपरेशन हो जाता है उनको भी समस्या हो सकती है इसमें।
जी।
और जैसे आप कह रहे थे बच्चों में वो जो है जाड़े का सीज़न है तो घर के अंदर ही रहते हैं बच्चे, तो ये सारे जो है लैपटॉप या मोबाइल में ज़्यादा बच्चे जो है ध्यान रखते हैं, तो इससे भी जो है ड्राइनेस हो सकती है।
जी, इसी बात को थोड़ा सा आगे बढ़ा लेते हैं। डॉक्टर कीर्ति, आजकल पहले ये कहा जाता था कि जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी नज़र कमज़ोर होगी, लेकिन आजकल छोटे बच्चों की नज़रों पर भी चश्मा चढ़ जाता है और टीनेजर्स को ख़ास तौर पर जो स्पेक्स है उसको लेकर बहुत सारी अपनी पर्सनालिटी को लेकर भी इश्यूज रहते हैं कि हम कैसे दिखेंगे, हमारी पर्सनालिटी अफेक्टेड हो रही है। पहली बात, क्या कारण है क्योंकि अंधेरे में अगर इस्तेमाल कर रहे हैं कंप्यूटर, मोबाइल फ़ोन का, या कितना लंबा ड्यूरेशन हो जिससे आंखों की दृष्टि प्रभावित होने लगती है?
बहुत ही वाजिब सवाल है आपका। बच्चों में बढ़ते मायोपिया का या रिफ्रैक्टिव एरर का या चश्मा आने का, लगने का बीमारी अब एपिडेमिक सी हो गई है। आप देखेंगे अगर स्कूल में क्लास में दस बच्चे हैं तो लगभग चार को होता है और ये संख्या बढ़ रही है। स्पेशली कोविड के बाद देखा गया है क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस का एक ट्रेंड सा बन गया है।
जी।
कुछ भी होता है स्कूल बंद कर दीजिए, वर्चुअल क्लास कर दीजिए, तो उसमें प्रभाव डायरेक्टली आंखों पे पड़ता है क्योंकि जो डिजिटल स्ट्रेन है वो बहुत ज़्यादा होता है।
हम्म जी।
और प्लास्टिक एज है, जो बच्चों की यंग एज है, तब आंखें पूरी डेवलप नहीं होती, वो फॉर्म हो रही होती हैं। उस एज में अगर ज़्यादा अकोमोडेशन का इस्तेमाल किया जाए और नज़दीकी डिजिटल कंप्यूटर्स, लैपटॉप्स, व्हाट्सएप, जो भी आपका डिवाइस है उसका इस्तेमाल किया जाए, उससे मायोपिया बढ़ जाता है। ये साबित हो चुका है क्योंकि कोविड के टाइम जो ये दो साल रहे जिसमें सारा कुछ डिजिटल हो गया, तो बहुत सारी स्टडीज़ आई हैं कि मायोपिया की प्रोग्रेशन और स्टार्टिंग हो गया ओरिजिन उस टाइम से। So it's actually a case control study जो पता चल गया, जो हम पहले से ही सोचते थे वो अब साबित हो गया है। इसका जाड़ों से कुछ तरीके से लिंक है इन द सेंस कि स्मॉग, स्पेशली नॉर्थ इंडिया में स्मॉग इतनी है तो बच्चे बाहर जाते नहीं क्योंकि बाहर जाने से एलर्जी, प्रदूषण का लंग्स पे असर और फेफड़ों पे असर होना ज़्यादा हो जाता है, तो माँ बाप सोचते हैं कि अंदर ही बिठा ले।
हम्म।
हीटिंग और एयर कंडीशनर, गर्मियों में एयर कंडीशनर, सर्दियों में हीटिंग, तो जो आपका इंडोर एटमॉस्फेयर भी है वो भी आपका इफ़ेक्टेड होता है। तो जितना हम कुदरत से दूर जा रहे हैं, जितना हम बच्चों को डिजिटल मीडिया के अंदर डाल रहे हैं, हमें सोचना चाहिए कि ये सही नहीं है, क्योंकि not only not only the eye health, even the mental health is becoming affected, क्योंकि सब कुछ अब मोबाइल पे, व्हाट्सएप पे डिजिटल हो गया है, आपकी इंटरैक्शन एक दूसरे से कम हो गई है, सो सोशल आइसोलेशन सी हो गई है और ये टीनेजर्स में बहुत कॉमन है। सो दोनों तरीके का प्रदूषण हो रहा है।
जी, जाहिर तौर पर बेहद महत्वपूर्ण संदेश है, क्योंकि ये भी देखा जाता है कि अगर एक कमरे में चार लोग बैठे हैं तो सब अपने मोबाइल पर लगे होते हैं, आपस में बातचीत नहीं होती। न सिर्फ आंखों पर बल्कि मानसिक स्वास्थ्य और पूरे व्यक्तित्व पर इसका प्रभाव पड़ रहा है। लेकिन आंखों की समस्याएं जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं। डॉक्टर तितियाल, कौन से वो लक्षण हैं जिसे किसी भी व्यक्ति को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए? अगर बात करें वायु प्रदूषण की समस्या हो रही है, कौन से लक्षण हैं तो तुरंत विशेषज्ञ को दिखाया जाए?
इसमें आप देखेंगे सबसे इम्पॉर्टेंट जो लक्षण होते हैं इस मौसम में, आंखों से पानी आना, खुजली होना और आंखों में लालीपन आ जाना। तो ये दर्शाता है कि आपके आंखों में प्रदूषण का असर आ रहा है और ये समस्या यदि बढ़ती चले जाए तो ज़रूर अपने जो है निकटतम हॉस्पिटल में जा कर के चेकअप कराए। और साथ में यदि आपको देखने में दुविधा हो रही है, धुंधलापन आ रहा है, तो ज़रूर आपको दिखाना चाहिए। ये एक इम्पॉर्टेंट जो है एक जनता को जानना चाहिए कि दिखाई देने में समस्या हो जाए और आपकी आँख की लाली बढ़ती चले जाए तो ज़रूर पास के हॉस्पिटल में जाके चेकअप कराइए। तीसरा जो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, जब भी आप अपना ऑफिस में काम कर रहे हैं या कहीं भी जा रहे हैं, काम करते समय आपको दुविधा हो रही है कि आपको बार-बार अपने हाथों से या रुमाल से आंखों को पोंछना पड़े, इसका मतलब कि आपकी आंखों की जो आंसू आ रहे हैं, टीयरिंग हो रही है, वो ज़्यादा हो रही है, इरिटेशन कम नहीं हो रही है। इनफैक्ट जो ये मौसम है जिसमें इतने सारे प्रदूषण में जो है कण फैले हुए हैं जो टॉक्सिक होते हैं, तो इनफैक्ट जो आँख का जो टीयर होता है जिससे आंखें साफ़ होती है, वो टॉक्सिक हो जाती है, उसकी एसिडिटी बढ़ जाती है और ऑस्मोलैरिटी भी बढ़ जाती है, तो ऐसे में समस्या बढ़ती चली जाती है। तो जिन लोगों को पहले से ड्राइनेस हो, जो कॉन्टैक्ट लेंस पहनते हो या जिनका अभी ऑपरेशन हुआ हो, उनमें ये समस्या बढ़ रही है तो ज़रूर आपको एक चेकअप करा लेना चाहिए। यदि आपको डॉक्टर ने बोला है कि दो महीने बाद दिखाएं, तीन महीने बाद दिखाएं, लेकिन आपकी समस्या बढ़ रही है तो ज़रूर दिखाना चाहिए आपको।
जी, बहुत सारे ईमेल्स हमारे पास आ गए हैं। डॉक्टर तितियाल, विनय मेहरा जी हैं, उनका सवाल ये है कि क्या कैटरैक्ट सर्जरी करवाना अगर चाह रहे हैं तो दिसंबर और जनवरी यानी सर्दी के मौसम में करवाना बेहतर रहेगा?
नहीं, जहाँ तक कैटरेक्ट सर्जरी है वो किसी भी मौसम में करा सकते हैं कि ये, ये देखा जाए तो इलेक्टिव प्रोसीजर है, लेकिन जिन लोगों को देखने में दुविधा आ रही है, कैटरेक्ट बढ़ती चली जा रही है, तो रुकना नहीं चाहिए, ऑपरेशन करा लेना चाहिए और डॉक्टर जो आपको समझाते हैं उसको फॉलो करना चाहिए।
जी।
यदि आपको लगता है कि आपकी नज़र ठीक ठाक है, अभी काम चल सकता है, तो इस जो है जब अभी सीवियर जो है पोल्यूशन हो रहा है तो उसमें अवॉइड कर सकते हैं। यदि ऑपरेशन कर लिया बाई चांस तो थोड़ा प्रिकॉशन लेना ज़रूरी है कि बाहर सुबह या शाम को बाहर नहीं निकले। ये बाहर निकलना ज़रूरी है तो आपको दिन के टाइम में बाहर निकलना चाहिए जिसमें थोड़ा प्रदूषण कम हो जाता है, और आंखों को रगड़ना नहीं चाहिए।
हम्म।
जाड़ों के मौसम में बहुत से लोग जो है अपना कंबल या रजाई ओढ़ के सोते हैं। ऐसे में जो है कभी-कभी हाथ जो है आंखों में लगने के चांसेस रहते हैं जब आप कंबल उठाते हैं तो वो थोड़ा सा केयरफुल होना पड़ता है। एक काला चश्मा लगा लें थोड़ा बड़ा साइज़ का, जिससे भी आंखों में जो है जो हवा है उसका असर कम पड़ेगा।
जी डॉक्टर कीर्ति सिंह, जब भी आंखों की कोई समस्या होती है तो सबसे आम इस्तेमाल की जाने वाली दवाएं जो है ल्यूब्रिकेंट्स का भी प्रयोग होता है और आजकल आंखों में डालने वाली ड्रॉप्स इतनी आसानी से उपलब्ध हैं तो विशेषज्ञ की परामर्श की आवश्यकता भी लोग नहीं समझते।
जी।
अगर समस्या होने पर सेल्फ मेडिकेशन की जा रही है और उसमें ख़ास तौर पर स्टेरॉइड्स दवाओं का बहुत ज़्यादा प्रयोग होता है, क्या संदेश देना चाहेंगी?
जी।
क्या उपयोगी हो सकता है सेल्फ मेडिकेशन करना और विशेषज्ञ से बिना परामर्श के आंखों में कोई भी दवा डालना?
बहुत ही अहम सवाल पूछा आपने। सेल्फ मेडिकेशन, अगर सेल्फ मेडिकेशन से सब कुछ ठीक हो जाता तो हम लोग डॉक्टर क्यों बनते? आप अपने बच्चों को डॉक्टर क्यों बनाते हैं? सब कुछ ही खुद ही इलाज कर लेंगे? ऑब्वियसली नॉट। तो आ, क्योंकि जो भी आप ये स्टेरॉइड की जो प्रॉब्लम है इसको हम कहते हैं मेड इन इंडिया, और कहीं नहीं होती है, खाली हिंदुस्तान पे होती है, क्योंकि कहीं पर भी आप केमिस्ट की दुकान पे जाके आप बताएं कि ये दवाई चाहिए, मिल जाएगी। सो, इसकी अनफॉर्चुनेट रेगुलेशन सरकार ने करी हुई है, पर वो इम्प्लीमेंट नहीं हो पाती बिकॉज हमारा बहुत विस्तृत देश है। हमें खुद को जानकारी होनी चाहिए कि जो मैं आई ड्रॉप मैं अपनी आंख में डाल रही हूँ या डाल रहा हूँ वो मेरे लिए हानिकारक हो सकती है। तो अपनी आंखों से प्यार करिए, बहुत प्यार करिए, क्योंकि आंखें बहुत बहुमूल्य हैं। तो अगर आप अपनी आंखों से प्यार करते हैं तो आप सेल्फ मेडिकेशन कदापि नहीं करेंगे, ये मेरा संदेश है। क्योंकि दवाई का आपको नहीं पता दवाई के अंदर क्या है, क्योंकि आपको उसकी जानकारी नहीं है। आप किसी को ट्रस्ट करके वो दवाई ले रहे हैं और बहुत बारी वो चीज़ इकोनॉमिक बेनिफिट्स के लिए दी जाती है और वो सही नहीं होती है। सेकंड, हर वाटरिंग और हर पानी आने के लिए दवाई का डालना ज़रूरी भी नहीं है।
कभी-कभी थोड़ा पानी आना आँख का नॉर्मल रिस्पॉन्स है इरिटेंट के लिए, वो अगर पानी बंद हो जाता है और कभी-कभी आता है तो दवाई का, दवाई का रेगुलर सेवन भी ज़रूरी नहीं है। So minimal medication, definitely definitely no self medication. और स्टेरॉयड तो जैसे मैंने बोला मेड इन इंडिया प्रॉब्लम है, और आप ये मानिए स्टेरॉयड अगर आप ज़्यादा देर यूज़ करेंगे आँख में, तो ड्रॉप्स में, तो कई लोग स्टेरॉयड रिस्पॉन्डर्स होते हैं, वो हमारी बॉडी का एक जेनेटिक मेकअप होता है, जो वो स्टेरॉयड रिस्पॉन्डर्स होते हैं उनका आँख का प्रेशर बढ़ जाएगा और वो साइलेंट डिजीज़ होती है, पता भी नहीं चलेगा कि आपका आँख का प्रेशर बढ़ गया है। और जैसे वीडियो क्लिप में दिखाया गया नस की फ़ोटो, वो नस आपकी आहिस्ता आहिस्ता डैमेज हो जाएगी। तो that is called as steroid induced glaucoma and that is very common in allergic conditions जिसमें स्टेरॉइड्स का सेवन मिसयूज होता है।
जी। डॉक्टर तितियाल, वो लोग भी हैं जो काफ़ी ज़्यादा आंखों का प्रयोग करते हैं, टीवी बहुत ज़्यादा देखते हैं या जिनका काम ही ऐसा है लगातार लैपटॉप पर काम करना पड़ता है, क्या आप उनको बताना चाहेंगे सावधानी के तौर पर क्या करना चाहिए? क्योंकि जब समस्या उत्पन्न हो जाती है उसके बाद तो विशेषज्ञों के पास जाना ज़रूरी है, लेकिन पहले से सावधानी क्या रखी जा सकती है?
नहीं, जहाँ तक जो लोग जो है लैपटॉप्स में या अपने मोबाइल फ़ोन में या फिर आईपैड में ज़्यादा काम करते हैं तो उसमें जो है हम लोग जो है आँखों की ब्लिंकिंग कम हो जाती है, तो उससे ड्राइनेस होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, आँख में स्टेन होने लगता है क्योंकि आप बहुत पास में काम कर रहे होते हैं। तो ऐसे में हम कहते हैं कि जब भी आप लंबे समय के लिए काम करते हैं तो बीच में ब्रेक देना बहुत ज़रूरी होता है अपने आँखों को। उसमें आप जानबूझ के आँखों को ब्लिंक करिए जिससे कि आपकी टीयर फिल्म ठीक ढंग से आँखों के परतों के ऊपर फैल जाएगी और आपको ड्राइनेस कम हो जाएगा। तो कोविड के टाइम में हमारा एक रूलिंग था ट्वेंटी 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 का, वो उतना ज़रूरी नहीं है, ये कि ये समझना ज़रूरी है कि बीच में ब्रेक लेना बहुत ज़रूरी है। जिन लोगों को पहले से ही ड्राइनेस की समस्या है उनको काम करने से पहले एक आर्टिफिशियल टीयर की ड्रॉप डाल लें, उसके 10 मिनट के बाद काम शुरू करेंगे तो थोड़ी समस्या कम हो जाएगी। और बीच में भी ब्रेक लेने के समय में आप चाहें तो ड्रॉप डाल सकते हैं। और जब ब्रेक लेते हैं तो थोड़ा सा जो है थोड़ा सा बाहर देखिए जहाँ पर आपको हरियाली दिखे, या फिर थोड़ा सा अपने आप को फिजिकली मूव करिए तो उससे भी आंखों की स्ट्रेन कम हो जाएगी। जहाँ तक टीवी है, टीवी फिर भी सेफ़ है कि टीवी थोड़े दूरी में होता है, उसका जो है असर आंखों में कम पड़ता है। और जो है इनफैक्ट हम बच्चों को कहते हैं कि थोड़ा टीवी देखिए जिससे कि उनकी आंखों की जो है समस्या कम हो जाए और बायलैटरल जो दोनों आंखों की कोऑर्डिनेशन भी बढ़ जाती है उसमें। तो मोबाइल फ़ोन में ज़्यादा काम नहीं करना चाहिए। जैसे किरण जी ने कहा था कि अंधेरे में मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप में काम नहीं करें, उससे आंखों में स्ट्रेन ज़्यादा बढ़ जाती है।
और लेट करके कभी भी मोबाइल फ़ोन में काम नहीं करना चाहिए, बैठ के करिए, एक पोजीशन अच्छा रखिए और लाइटिंग अच्छा रखिए जिससे कि समस्या कम हो जाए।
जी, फिलहाल एक कॉलर हैं फरीदाबाद से, संदीप हैं फोन लाइन पर। स्वागत आपका Total Health में, क्या जानना चाहते हैं आप?
मैम मैम मेरा सवाल ये है कि जैसे मुझे आंखों में खुजली सी रहती है, मुझे बार बार मसल हाथ से खुज मसलने का मन करता है, तो क्या ये इसी मौसम में हो रहा है या आ, ये कोई और समस्या है?
जी। जी।
दूसरा मुझे ये जानना था कि जब मैं किसी प्रदूषण वाली जगह में जाता हूँ और लंबे टाइम तक अगर मैं वहां रह जाता हूँ तो मेरी आंखें बंद होने लग जाती हैं।
हम्म डॉक्टर कीर्ति सिंह, क्या सजेस्ट करना चाहेंगे आप इन्हें?
तो
आ, आपके दो सवाल है, एक आपको खुजली होती है और आंखें मसलने का मन करता है, और दूसरा सवाल है कि जब आप प्रदूषण वाली जगह में जाते हैं और आपकी आंखें बंद हो जाती हैं। दोनों ही बहुत ही वाजिब है, क्योंकि <clears throat> खुजली जब होती है इसका मतलब है इचिंग का मतलब है कुछ एलर्जन है या कोई फॉरेन बॉडी है जो निकाल रही है आंख। <clears throat> तो अगर तो कभी-कभी खुजली होती है तो जैसे मैंने पहले कहा हर बार दवाई डालने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा, आपका खुजली की कोई एलर्जिक टेंडेंसी है शरीर में, त्वचा में, लंग्स में, एस्थमेटिक टेंडेंसी है, नेज़ल साइनोसाइटिस है या नेज़ल डिस्चार्ज है, तो वो सिस्टमिक ट्रीटमेंट होती है उसकी एलर्जीज की। अगर कोई स्पेशल एलर्जन आपको है दिख रहा है, जो कई बार पॉलन होता है जो स्प्रिंग सीजन में आता है, उस फ्लावर फ्लावरिंग सीजन में आता है किसी फ्लावर्स के साथ, अगर कोई स्पेसिफिक एलर्जन आप आइडेंटिफाई कर पाए, स्पेशली जिनके घर में कुत्ता बिल्ली है तो उनके डैंडर से हो जाता है, तो otherwise mild allergy, mild itching कुछ नहीं करना है।
जी। हम्म
ज़्यादा है तो ज़रूर आप किसी को दिखा के आप एंटी एलर्जेंस लीजिए।
जी।
दूसरा, जो प्रदूषण में इन्होंने बोला कि आंखें हमारी बंद हो जाती है, ये भी नेचुरल रिफ्लेक्स है प्रोटेक्टिव आंख का कि वो टॉलरेट नहीं कर पा रही उसकी टीयर फिल्म, तो वो लिड्स को ब्लिंक करा देती है, क्योंकि लिड्स का मतलब है कि आंख के साथ उसने पूरा वाइप कर दिया।
जी।
तो again that means that you are in a place जहाँ पे वो आंख टॉलरेट नहीं कर पा रही है, तो लुब्रिकेंट, और लुब्रिकेंट कोशिश करिए जहाँ भी डालें तो प्रिजर्वेटिव फ्री डालिए, तो वो लुब्रिकेंट डाल लें, पानी से आंख धो लीजिए, पर बहुत ज़्यादा भी फ्रीक्वेंट पानी से आंख नहीं धोनी चाहिए, मिनिमल कर लीजिए and try to keep your eyes clean.
हम्म जी।
Protective eyewear भी आप डाल सकते हैं अगर आपको जाना अनिवार्य है, तो प्लास्टिक के लेंसेज जो होते हैं प्रोटेक्टिव वो भी यूज़ कर सकते हैं।
जी, बहुत सारे ईमेल्स हमारे पास हैं, एक ईमेल शामिल कर लेते हैं, फिर रैपिड फायर की तरफ बढ़ेंगे। डॉक्टर तितियाल, दिनेश जी हैं, वो ये कह रहे हैं आ, इनकी उम्र है चौदह वर्ष, मायोपिया का 4.35 नंबर इन्हें आ गया है, क्या करना चाहिए?
नहीं, आ, आपका उम्र जो है 14 इयर्स है और मायोपिया है, तो एक प्रिकॉशन ये लेना है कि चश्मे का नंबर बिल्कुल सही होना चाहिए। जब भी आपको लगे कि आपकी दूर की नज़र में धुंधलापन आ रहा है या ब्लैक बोर्ड ठीक से नहीं दिखाई दे रहा है, स्क्रीन ठीक से नहीं दिखाई दे रहा है, तो चश्मे का नंबर दोबारा टेस्ट करना चाहिए।
जी।
जैसे हम कहते आ रहे हैं कि थोड़े से जो है स्ट्रेन कम रखिए, पास की जो है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में कम काम करिए, उससे आपकी नज़र में जो है ख़राबी होने के चांसेस कम हो जाएंगे।
जी।
यदि आप 18 साल से ज़्यादा के हो जाते हैं, नंबर आपका स्टेबल हो जाता है और यदि आपके पर्दे ठीक हैं तो बाद में ऑपरेशन करा करके नंबर हटवा सकते हैं।
हम्म।
और
और अब समय है रैपिड फायर क्वेश्चंस राउंड का। हमारे साथ हैं डॉक्टर जीवन सिंह तितियाल जो चीफ हैं RP centre All India Institute of Medical Sciences, और हमारे साथ हैं doctor Kirti Singh, director Guru Nanak eye centre, Maulana Azad medical college. कुछ और भ्रमों को दूर करने की कोशिश करेंगे हमारे विशेषज्ञ रैपिड फायर क्वेश्चंस राउंड के माध्यम से। पहला सवाल डॉक्टर तितियाल आपसे कि क्या वायु प्रदूषण सिर्फ उन्हीं लोगों की आंखों पर प्रभाव डालता है जिनकी आंखें सेंसिटिव होती हैं या उन्हें पहले से समस्या होती है?
नहीं, ऐसी ये मिथ है, सभी को जो है वायु प्रदूषण का असर होता है। जिनकी आंखें सेंसिटिव नहीं है तब भी उनको भी हो सकता है कि प्रदूषण जो है आंखों को नहीं पूरे शरीर को असर करता है। ये
डॉक्टर कीर्ति सिंह, इनमें से क्या समस्या हो सकती है वायु प्रदूषण की वजह से? आंखों में पानी आना, लाली होना या फिर जलन होना?
तीनों।
डॉक्टर जीवन सिंह तितियाल, अगर किसी व्यक्ति को लक्षण हो रहे हैं, समस्या हो रही है, तो कोई भी आई ड्रॉप खुद ही डाल लेना क्या प्रभावशाली होगा?
नहीं, हम कह चुके हैं कि अपनी तरफ से दवाई मत डालिए, लेकिन ये ज़रूरी है कि यदि समस्या बढ़ती जा रही है तो डॉक्टर से चेकअप कराइए। सबसे सेफेस्ट ड्रग ड्रग जो है आर्टिफिशियल टीयर्स हैं या लुब्रिकेंट्स हैं, वो भी नई बॉटल होनी चाहिए। कोई भी बॉटल एक महीने से ज़्यादा हो जाए तो उसको डिस्कार्ड कर देना चाहिए।
डॉक्टर कीर्ति सिंह, अगर व्यक्ति जो है ग्लासेस का प्रयोग करता है, यानी सनग्लासेस लगा लेते हैं या स्पेक्स लगाते हैं, तो क्या वायु प्रदूषण का असर कम होगा?
थोड़ा सा डेफिनेटली कम होगा क्योंकि डायरेक्टली आई के ऊपर इम्पैक्ट नहीं होता, पर साइड से तो आ जाते हैं वो पोल्यूटेंट्स भी, क्योंकि एयर सर्कुलेशन तो रहती है। और अगर आप सन ग्लासेस, अगर धूप में बचना चाहते हैं तो आप जो आपके चश्मा है उसी को फोटोक्रोमेटिक ग्लासेस कर सकते हैं।
मायोपिया या निकट दृष्टि दोष की समस्या क्या सिर्फ बच्चों में ही होती है डॉक्टर तितियाल?
नहीं, शुरुआत तो बच्चों से ही होती है दृष्टि दोष मायोपिया का, और जब हो जाता है तो रहती है, उसको हटा नहीं सकते हैं। जैसे मैंने कहा था चश्मे का नंबर उतार सकते हैं लेकिन मायोपिया नहीं उतार सकते हैं, तो बीमारी साथ में रहती है, तो लगातार ज़िंदगी भर चेकअप कराना ज़रूरी है।
जी। डॉक्टर कीर्ति सिंह, क्या आंखों की एक्सरसाइज करना, विटामिन्स का प्रयोग करना मायोपिया की समस्या से बचाव या उसको खत्म कर सकता है?
नॉट रियली, बट आंखों की स्ट्रेन को अवॉइड करना, जैसे अभी बताया अकोमोडेशन से लिंक साबित हो गया है। सो स्ट्रेन का कम करना और उसको रिड्यूस करना मायोपिया की कंट्रोल कर सकता है। और विटामिन ए की जो बात रही वो होता है जिसमें केरेटोमलेशिया या xerosis of the eye condition में होता है, जो खासकर बच्चे मैल न्यूट्रिशन, कुपोषण के मरीज होते हैं उनके लिए होता है। अदरवाइज नॉर्मल डाइट में इसकी आवश्यकता नहीं होती, पर बच्चों में अगर कुछ लगता है तो प्रोफिलैक्सिस का सरकार ने स्कीम दी हुई है विटामिन ए प्रोफिलैक्सिस का, वो करते हैं, अडल्ट्स में नहीं।
जी। हम्म हम्म। डॉक्टर तितियाल, बच्चों में कॉन्टैक्ट लेंस किस आयु से उपयोग किए जा सकते हैं?
कॉन्टैक्ट लेंस तभी बच्चों को देना चाहिए जब वो कॉन्टैक्ट लेंस की समस्या समझ सकते हो या उसको हैंडल कर सकते हो। तो आज की डेट में जब बच्चे करीब 10-12 साल के ऊपर हो जाते हैं और उनके यदि आंखों में, दोनों आंखों में डिफरेंस बहुत ज़्यादा हो, जब कॉन्टैक्ट लेंस नेसेसरी हो तभी देना चाहिए। अदरवाइज़ जब अठारह साल के हो जाएं तो उसके बाद समस्या कम हो जाती है क्योंकि हम हैंडल करना जानते हैं।
जी। डॉक्टर कीर्ति सिंह, अगर लंबे समय तक लैपटॉप या टीवी स्क्रीन को देखना हो तो क्या अगर करेक्टिंग ग्लासेस या इस तरह के लेंस लगाए जाएं उससे कुछ लाभ होगा, यानी हानि कम होगी?
बहुत सारी इसमें डिबेट चल रही है, वो ब्लू लेंसेज और दूसरे कंप्यूटर सेफ लेंसेज लोग इस्तेमाल करते हैं, but I would say rather than use any safe lenses, use safe practices. तो सेफ प्रैक्टिसेस का मतलब है कि कुछ समय बाद, जैसे ट्वेंटी ट्वेंटी का रूल है, आप ट्वेंटी नहीं, एवरी हाफ एन आवर याद रहेगा आपको, एवरी हाफ एन आवर आप दो तीन मिनट का ब्रेक ले लें।
जी।
कॉन्स्टेंटली आई को वहाँ पे स्ट्रेन मत करें, कुर्सी से उठ जाएं क्योंकि वो कुर्सी से उठना भी ज़रूरी है। पॉस्चरल प्रॉब्लम्स भी हो जाती हैं, बैक एक्स बहुत शुरू हो जाती हैं, तो पूरे शरीर के लिए every half an hour get up from your computer and laptop, roam around, दो तीन मिनट घूम के फिर बैठ जाइए, पानी पीजिए, जैसे पानी का ग्लास मैंने रखा हुआ है।
हम्म। ji.
Use lot of use fluids and less of caffeine, more of just plain fluids.
hmm.
और अगर आपके सामने कोई डायरेक्ट हीटिंग या ड्रॉट आ रही है एसी की, उसको अवॉइड करिए। सो बिकॉज कंप्यूटर के साथ लिंक्ड होता है कि आप इंडोर बैठे होंगे तो ये सब चीज़ें साथ में लिंक्ड होती हैं।
जी।
So minimise, half an hour के बाद ब्रेक लीजिए, यूज फ्लूइड्स, यूज ब्लिंकिंग, जैसे हम बोलते हैं ना कई बारी मरीज को जैसे सांप करता है ना, वैसे मत करिए, ऐसे ऐसे करते रहिए, थिंक ब्लिंक प्रैक्टिसेस करिए।
हम्म। जी। जी, बहुत महत्वपूर्ण संदेश। डॉक्टर तितियाल, क्या संदेश देना चाहेंगे? नियमित रूप से आंखों की जांच करवाना किस उम्र से जरूरी है और कितना आवश्यक है?
आंखों की जांच तो जो है पैदा पैदा होते समय से शुरू हो जाती है और जब तक आप जिंदा है तब तक जो है आंखों की जांच करनी चाहिए। स्पेशली जिन लोगों की फैमिली में आंखों की बीमारी चल रही हो उनको तो ज़रूर कराना चाहिए। एक बात मैं कहना चाहता हूँ कि आंखें जो है बड़ी सेंसिटिव ऑर्गन होती है।
और आंखों को छूना और रगड़ना नहीं चाहिए। आपको एलर्जी हो रही है, खुजली हो रही है, तो आप आंखों को रब करेंगे, खुजली करेंगे तो एलर्जी और बढ़ जाएगी, क्योंकि उससे जो है कण बढ़ जाते हैं आंखों में, एलर्जी के जो टिश्यू है उससे एलर्जन रिलीज हो जाते हैं। तो आंखों को छूना नहीं चाहिए, रगड़ना नहीं चाहिए। यदि हो तो आंखों में ड्रॉप डाल के उस खुजली को कम करना चाहिए।
जी, बहुत धन्यवाद इस तमाम जानकारी के लिए डॉक्टर कीर्ति सिंह, डॉक्टर जीवन सिंह तितियाल। विशेषज्ञों ने खास तौर पर बता दिया है कि क्या सावधानी आपको रखनी है जिससे आंखों की समस्याएं न हो, लेकिन अगर फिर भी समस्या होने लगी है तो स्वयं अपने डॉक्टर मत बनिए, विशेषज्ञ के पास जाइए, समस्या क्यों हो रही है ये पहचान करवा लीजिए और सही इलाज करवाइए। आंखों को जीवन भर चलना है क्योंकि आंखें वो धरोहर है जिनसे हम इस खूबसूरत दुनिया को देख सकते हैं। आंखें ठीक रहें इसके लिए कुछ छोटी बातों का जो महत्वपूर्ण है उनका ध्यान रखना बेहद आवश्यक है। आंखों की सही देखभाल कीजिए जिससे आपकी आंखें ठीक रहें। स्वास्थ्य संबंधित जानकारी हम आप तक ऐसे ही पहुंचाते रहेंगे। कल लौटेंगे एक नए विषय के साथ। आज के लिए फिलहाल इतना ही। हमारी पूरी टीम को दीजिए अनुमति। नमस्कार।